नमस्कार, Clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। बढ़ती ठंड को लेकर अलर्ट हुई योगी सरकार। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आज मौसम का सबसे ठंडा दिन रहा, जहां दिन का तापमान गिरकर 10.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। ये सामान्य से 10 डिग्री कम था। इसके साथ ही इसने अपने 12 साल पुराने पिछले रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है, जब 5 जनवरी 2011 को दिन का तापमान 10.6 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया था। मौसम विभाग के अनुसार इसी तरह का मौसम 7 जनवरी तक बना रहेगा। अब तक का सबसे कम अधिकतम तापमान 17 जनवरी 2003 को था, जब ये गिरकर 10.2 डिग्री सेल्सियस हो गया था। CM Yogi ने सड़क हादसों के लिए 5E फॉर्मूले पर दिया जोर। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सड़क दुर्घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए अधिकारियों से शिक्षा, परिवर्तन, इंजीनियरिंग, आपातकालीन देखभाल और पर्यावरण के 5E फॉर्मूले का पालन करने को कहा है। उन्होंने इस तथ्य को भी चिंताजनक करार दिया है कि जहां कोविड ने तीन वर्षों में तेईस हजार छह सौ लोगों की जान ली, वहीं 2022 में केवल एक वर्ष में सड़क दुर्घटनाओं में इक्कीस हजार दो सौ लोगों की जान चली गई। प्रदेश में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को देखते हुए राज्य सरकार 5 जनवरी से 4 फरवरी तक सड़क सुरक्षा पर एक महीने का अभियान चलाएगी। वित्त वर्ष 2021-22 को लेकर Akhilesh ने Yogi पर कसा तंज। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार प्रदेश में विकास गति को दोगुनी रफ्तार का दावा करती है। साथ ही सरकार देश को दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी वाला राज्य बताती है। जब आंकड़े सामने आए तो सब स्तब्ध रह गए। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2021-22 में उत्तर प्रदेश की विकास दर सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है। इसे लेकर उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा। बीते एक दिन पहले भी akhilesh yadav ने आरोप लगाया कि उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार जानबूझकर उनकी पार्टी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को निशाना बना रही है। सात लाख करोड़ को पार करेगा यूपी का अगला बजट। प्रदेश के अगले बजट का आकार सात लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का होगा। वित्त विभाग ने वर्ष 2023-24 के बजट के लिए विभिन्न विभागों के साथ मंथन शुरू कर दिया है। फरवरी में होने वाले इन्वेस्टर समिट के बाद बजट सत्र बुलाया जाएगा। वित्त विभाग ने अगले बजट के लिए सभी विभागों से 30 नवंबर तक प्रस्ताव मांगे थे। सूत्रों के अनुसार सभी विभागों से प्रस्ताव मिल चुके हैं। पुरानी परियोजनाओं के लिए आवश्यक राशि और नई प्रस्तावित परियोजनाओं के लिए धन की जरूरत पर विभागों के साथ विचार विमर्श किया जा रहा है। एसएनडी के प्रस्तावों के औचित्य और इसके लिए मांगी गई राशि को भी तार्किक सीमा में लाने पर विचार हो रहा है।
यूपी निकाय चुनाव आरक्षण को लेकर SC में सुनवाई आज। उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण के मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। राज्य सरकार ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश पर रोक की मांग करते हुए याचिका दायर की थी। सरकार की तरफ से solicitor general Tushar Mehta case लड़ रहे हैं। 2 जनवरी को हुई सुनवाई में मेहता ने SC के सामने सरकार पर पक्ष रखा था। उन्होंने कहा कि सरकार ने ओबीसी आयोग का गठन कर दिया है। स्थानीय निकाय चुनाव अब आयोग की रिपोर्ट आने के बाद ही ये करवा पाएगा। मनमाने तरीके से नहीं रोक सकते शिक्षकों की सैलरी, एनपीएस के मामले में यूपी सरकार को बड़ा झटका। एक तरफ देश भर में पुरानी पेंशन योजना दोबारा लागू करने की मांग तेज हो रही है, दूसरी तरफ नई पेंशन योजना के मामले में हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने यूपी सरकार को बड़ा झटका देते हुए इसे न अपनाने और प्राण में पंजीकरण न करने वाले याची शिक्षकों का वेतन नहीं रोकने का आदेश दिया है। बेसिक शिक्षा विभाग के याची शिक्षकों ने राज्य सरकार के 16 दिसंबर 2022 के शासनादेश के उस प्रावधान को चुनौती दी है जिसमें एनपीएस न अपनाने वाले शिक्षकों का वेतन रोकने का प्रावधान किया गया है। न्यायालय ने कहा कि मनमाने तरीके से वेतन नहीं रोका जा सकता। UP board inter time table UPMSP जल्द करेगा जारी। प्रैक्टिकल 16 से 28 फरवरी तक उत्तर प्रदेश में इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षाओं के लिए टाइम टेबल को लेकर महत्वपूर्ण अपडेट। यूपी में स्थित सभी संबद्ध माध्यमिक विद्यालयों में वर्ष 2022-23 के दौरान इंटरमीडिएट कक्षाओं में पंजीकृत और वर्ष 2023 में आयोजित की जाने वाली बोर्ड परीक्षाओं के लिए फॉर्म भरे लाखों छात्र छात्राओं के लिए विषयवार परीक्षा तिथियों हेतु UP board inter date sheet 2023 जल्द ही जारी करने वाला है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी यूपी बोर्ड के सूत्रों से प्राप्त जानकारी के आधार पर प्रकाशित विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यूपी बोर्ड बारहवीं डेट शीट 2023 को इसी सप्ताह के दौरान कभी भी जारी कर सकता है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का घरेलू रोड शो की कमान खुद संभालेंगे CM Yogi. मुख्यमंत्री Yogi Adityanath global investor summit का घरेलू रोड शो की कमान खुद संभालेंगे। 5 से 27 जनवरी तक देश के 9 बड़े शहरों में होने जा रहे इन रोड शो की शुरुआत मुंबई से होगी। मुख्यमंत्री रोड शो में हिस्सा लेने के लिए बुधवार को ही मुंबई पहुंच जाएंगे। 4 और 5 जनवरी को वह देश के बड़े उद्योग समूहों के प्रतिनिधियों से मुलाकात कर उन्हें यूपी में निवेश का न्योता देंगे। CM Yogi 4 जनवरी की दोपहर में राजधानी लखनऊ से मुंबई के लिए उड़ान भरेंगे, जहां पहुंचने के बाद वह शाम को महाराष्ट्र में रह रहे उत्तर प्रदेश के प्रवासियों से मुलाकात करेंगे। वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। CM Yogi की फिल्म जगत के कलाकारों और निर्माताओं से भी मुलाकात करेंगे। ई बसों का सफर हुआ महंगा, सामान्य बसों की यात्रा भी महंगी। इलेक्ट्रिकल व डीजल सिटी बसों से सफर महंगा हो गया है। परिवहन निगम ने वातानुकूलित ई बसों के किराए में 2 से 5 रुपए की बढ़ोतरी की है, जबकि सामान्य बसों का किराया 1 रुपए बढ़ा है। निगम के इस फैसले का बोझ शहर के करीब 18,000 यात्रियों पर पड़ेगा। ई बसों से रोजाना 7,000 और सामान्य बसों ने 11,000 शहरवासी यात्रा करते हैं। शहर में 50 ई बसें और 103 डीजल बसें चल रही हैं। इसका लाभ शहरवासी उठाते हैं, लेकिन परिवहन निगम ने नए साल में किराया बढ़ाकर झटका दिया है। हालांकि यात्रियों की सहूलियत का भी ध्यान रखा गया है। ई बसों के कुछ नए रूट भी तय किए गए हैं। जिस क्षेत्र से ज्यादा यात्री निकलते हैं उस क्षेत्र में बसों का फेरा बढ़ाया गया है। किसान, दलित, मुसलमान यूपी में एंट्री करते दिखी राहुल गांधी की सोशल इंजीनियरिंग। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा उत्तर प्रदेश के बागपत पहुंच चुकी है, जहां किसानों ने राहुल गांधी का फूलों से स्वागत किया है। इससे पहले दिल्ली से यूपी में एंट्री करते समय राहुल और प्रियंका के साथ दलित और मुस्लिम नेता पदयात्रा करते नजर आए। इस कवायद से कांग्रेस यूपी में अपने खोए सियासी जनाधार को दोबारा हासिल करने की कोशिश करती नजर आ रही है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में पहुंच चुकी है। यूपी में राहुल गांधी भले ही तीन दिन ही यात्रा करें, लेकिन कांग्रेस के पुराने और कोर वोट बैंक को साधते जरूर नजर आ रहे हैं। ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों के लिए Clean News UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।